जीने का सबसे बड़ा जो लच्छ होना चाहिए कि हम क्रोध ना करें क्रोध छोटी छोटी बातों पर हम क्रोध कर लेते हैं क्रोध से हम किसी की हिंसा भी कर लेते हैं तो हम एक क्रोध से बचना है तो अब क्रोध से हम बचे कई से अब सवाल एक तो यह उठता है हम क्रोध से बचे कैसे तो क्रोध के पड़ती हमेशा हमें सजगराना है जब भी क्रोध आए तो आपको उसे रोकना है उसे देखना है यही जो देखने का बीधी जो है वो भगवान बुद्ध बतलाते है क्रोध को आने ही नहीं देना है अपने अंदर बुड़ाई भी है अच्छा भी है तो बुड़े धर्मों को अपने अंदर नहीं ले जाना है हमेशा जागरुक रहना, जागरुकता की बात काते हैं, हमेशा जागरुक रहना, वही जो है, जो असमिर्थी भगवान बुद्ध का सम्मेकर समिर्थी कहा गया, तो सम्मेकर सम्मेता असमिर्थी मान रहे, हमेशा जागरुक रहे, तो चार प्रकार के भगवान बुद्ध ने प्रियास बतलाया है एक प्रियास है कि जो हमारे अंदर जो अकुसल धर्म है बुरे धर्म है बुरे विचार है प्रियास ये करना है कि वे बुरे विचार हमारे अंदर न आवे और जो हमारे अंदर है वो समाप्त हो जाए जो हमारे अंदर नहीं है वो न आवे और जो हमारे अंदर बुड़े विचार है वे नस्ठ हो जाए ये तो दो हो गए बुड़े क्या दो अच्छे के लिए है जो अच्छे धर्म है जो अच्छे विचार है अगर हमारे अंदर नहीं है तो उसे लावे जो हमारे अंदर अच्छे विचार हैं तो परियास हो कि और बढ़े यह सम्विक परियास है यह हमेशा परियास करता रहना चाहिए जब हम ऐसा परियास करते रहेंगे तो हम कुरोज से भी मुक्त हो जाएंगे जितने भी अकुसल धर्म हैं बुरे धर्म हैं बुरे विचार है बुरी पर्विर्थियां हैं, उन सबों से हम्मुक्तहोजाएंगे, ललेकिन उसके लिए हम vents जागरुक doe नहां युद्टहएंगे सतते जागरुक doe नहां, हमेशा जागरुक Works लें तन से नहां बच पाएंगे उसली बुद्रे का सब्पापस आकर्न किसी भी पापकरम से आपके पास वह फटकने ना पाए, सभी पापकरम से अलग रहें, सब पापस अकरनंग कुसलस उपसंपदा, कुसल करमों को करना, अच्छे करमों को करना, सचित परियोद पनंग, अर्चित को परसन रखना, चित को सुध रखना, एतंग बुद्धान सासनंग, यहीं बुद्धो का उबदेश है, बुद्ध का अर्थ ही होता है, प्रकासित हो जाना, जो कोई भी परकासित हो गया है, वही बुद्ध है, जो गुव कोई भी परकासित हो गया, जो कोई भी बुद्ध होगा, वह यहीं बोलेगा, कि आप अकुसल करम मत करो, पाप करम ना करो, केवल पुन्य का संचै करो, और मन को परसुद रखो, यहीं बुद्धो का उबदे जब एसकीए